Hi everyone welcome back my channel कैसे हो आप सब? आजकल बालों का सफ़ेद होना एक आम समस्या है। एज के हिसाब से जब बाल सफ़ेद होते हैं तो ठीक लगता है, लेकिन आजकल एज से पहले भी बाल सफ़ेद होने लगते हैं। मतलब यंग एज में भी लोगों के बाल सफ़ेद हो रहे हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है कि हम हम लोग बालों में इतने ज़्यादा केमिकल ट्रीटमेंट लेते हैं जिसके कारण बाल सफ़ेद होने लगते हैं। केमिकल ट्रीटमेंट मतलब कहे तो स्मूथनिंग करा लेते हैं, कलर करा लेते हैं बालों में, रिबॉन्डिंग करा लेते हैं, स्ट्रेटनिंग करा लेते हैं। मतलब इस तरह से जो केमिकल बालों में यूज़ किए जाते हैं वो कहीं ना कहीं तो हार्मफुल होते ही हैं। मान लीजिए अगर हम लोग ये सब चीज़ें नहीं भी करते हैं तब भी बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो हम लोगों की खान पान के कारण या फिर जो केमिकल वाले शैम्पू आते हैं, भाई आज ये शैम्पू देखा तो आज ये ले लिया, आज ये अच्छा आया मार्केट में तो आज ये ले लिया, इसके कारण भी बाल सफ़ेद होने लगते हैं। भाई हर चीज़ हर किसी को तो सूट नहीं करती ना, जिसके कारण बाल सफ़ेद होने लगते हैं। बाल जब सफ़ेद होने लगते हैं तो हम लोग दो चीज़ों का सहारा लेते हैं, या तो हम लोग मेहंदी लगाते हैं या फिर हम कलर पे जाते हैं, यानी फिर केमिकल पे चले जाते हैं, और उससे क्या होता है कि बाल और ज़्यादा सफ़ेद होने लगते हैं। जब हम लोग कलर यूज़ करते हैं तो बाल आप देखोगे जो लोग भी कलर यूज़ करते हैं तो उनके बाल ना बिल्कुल वाइट वाइट से दिखने लगते हैं। अगर आप मेहंदी यूज़ करते हो तो आप देखोगे कि बाल जब सफ़ेद भी होने लगते हैं, मतलब roots के जब बाल बढ़ता है तो सफ़ेद भी होने लगता है, तो वो पीला पीला सा रहता है, बिल्कुल सफ़ेदी नहीं छोड़ता है अपनी, और कलर में बिल्कुल सफ़ेदी छोड़ देता है। तो यही फर्क है मेहंदी और कलर का। आज मैं आपको बाल काले करने के लिए ना मेहंदी बता रही हूँ, ना ही मैं आपको कलर बता रही हूँ। आज मैं आपको एक ऐसी चीज बता रही हूँ जो आपके बालों को जड़ से काला करेगा। अगर आप इसका रेगुलर यूज करते हो, मीन्स अगर आप वीक में एक बार भी इसको यूज कर लेते हो तो आपके बाल बहुत ज्यादा काले, स्वस्थ और चमकदार हो जाएंगे। साथ में अगर आपको लगता है कि आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है तो बाल बढ़ने भी लगेंगे, यानी कि लंबे भी होने लगेंगे। इसको आप एज अ हेयर कलर की तरह तो यूज कर ही सकते हो, यानी आपके बालों को काला तो करेगा ही, साथ ही अगर आपके बाल ना भी सफेद हैं तब भी आप इसका यूज कर सकते हो। ये आपके बालों को कंडीशनर करेगा, बालों को स्वस्थ रखेगा, बालों में चमक देगा। अगर आपके बाल भुसभुसे से, दो मुए रफ से हो रहे हैं तब भी ये हेयर मास्क आपके बालों को रिपेयर करता है, बालों को झड़ने, टूटने, गिरने से रोकता है। ये हेयर मास्क जब आप यूज करते हो तो आपको ना ऑयल की जरूरत है, ना शैम्पू की जरूरत है, ना कंडीशनर की जरूरत है, यानी कि भैया आपके सारे पैसे बच जाएंगे और बाल भी आपके स्वस्थ हो जाएंगे। इसको आप जरूर यूज करिएगा। इसको आप वीक में एक बार तो एटलीस्ट जरूर यूज करिएगा। इसके काफी अच्छे रिजल्ट हैं। इसको आप बच्चों के भी लगा सकते हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा नाम है सीमा जेटली और मेरे चैनल का नाम है Alok Jaitly. तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जाती रहे।
तो नेचुरल हेयर डाई बनाने के लिए हमें चाहिए एक लोहे की कढ़ाई, और ये मैंने लोहे का बाउल लिया है, आप लोहे की कढ़ाई भी ले सकते हो।
Let's start.
इसमें हम करीब पौन गिलास पानी डालेंगे और आ, मैं अपने बालों के हिसाब से ले रही हूँ। अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप एक से डेढ़ गिलास पानी ले सकते हो। इसमें हम डालेंगे, अब हम जो इसमें चीज़ें डालेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो इसमें हम डालेंगे आंवला।
आंवला यहाँ पर मैंने जो है खड़ा आंवला लिया है, आप पाउडर भी ले सकते हो। दूसरी चीज़ जो मैंने ली है वो ली है मैंने मेथी दाना यानी फेनुग्रीक लिया है और ये मैंने पाउडर फॉर्म में लिया है, तो इसको मैंने पीस लिया था। और तीसरी चीज़ जो मैंने ली है कलौंजी, ये तो ये कलौंजी आपके बालों को जो है काला करती है, मेथी आपके बालों को मजबूत करती है, चमक देती है। और जो चौथी चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ ये नॉर्मल चाय की पत्ती, जो भी आपके यहाँ चाय बनती है वो पत्ती ले सकते हो। क्वांटिटी आप देख रहे हो करीबन डेढ़ डेढ़ चम्मच लिया है। आंवले अभी हमने इतना लिया है कि इसका डेढ़ चम्मच पाउडर बने, तो करीबन हमने सारी चीज़ें एक से डेढ़ चम्मच ले ली हैं और ये मैं खोलते हुए पानी में इस तरह से डाल दूँगी। अच्छा, आप इसको इसी तरह से भी बॉयल कर सकते हो, लेकिन अगर आपके, आपको आपके बालों का कलर और सुंदर सा चाहिए तो इसमें मैं एक चीज़ और बता रही हूँ। तो इसको मैं डाल करके इसी तरह से चला दूँगी और यह चार चीज़ें बना करके भी आप ये डाई या आप मास्क या फिर आप हेयर के लिए चमक देने के लिए या हेयर मजबूत करने के लिए आप इसको बना सकते हो। लेकिन अगर आपको बालों में अच्छा सा एक कलर भी चाहिए तो आप ये बीट रूट यानी चुकंदर, चुकंदर एक मैंने छोटी क्वांटिटी के लिए है, इसको इस तरह से छील करके छोटे टुकड़े कर लिए हैं और वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। चुकंदर आपके बालों को अच्छा एक कलर देती है, जैसे नेचुरल बरगंडी कलर नहीं हो जाता है वो कलर देती है। तो ये आपका अपना है, अगर आपको डालना है तो डालें, नहीं तो आप इसी तरह से कर लें। तो इनको मैंने अच्छे से बॉयल कर लिया है। अब ये देखो इनकी क्वांटिटी काफ़ी कम हो गई, यानी कि पानी कम हो गया है। तो इसको मैंने 15 से 20 मिनट तक इसी तरह से चढ़ा करके रखा। 15-20 मिनट नहीं, हाँ दस पन-, दस मिनट तक धीमी आंच में करना है। तो ये सारी चीज़ें एक ही में ज़ब्त हो गई हैं। अब हम क्या करेंगे, अगर आपको पान-, पानी की क्वांटिटी कम लग रही है तो थोड़ा सा पानी आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब हम इसको ढक करके पूरी रात के लिए ओवरनाइट हम इसको रख देंगे। जब आप सुबह इसको खोलोगे तो आप देखोगे कि सारी चीज़ें एक साथ जो है आपस में मिक्स भी हो गई हैं और जो पानी था सारी चीज़ों ने सोख लिया, यानी आंवला आंवले ने पानी सोख लिया है, पानी इसी में पूरा भर गया है। अब हम क्या करेंगे, अगर पाउडर बेस पे होता, क्योंकि इसमें आंवला है, चाय की पत्ती है और चुकंदर है, अगर आप पाउडर वाला बनाना चाहो तो आप पाउडर वाला भी बना सकते हो, पानी में उबाल करके आप रख दो और उसको आप डायरेक्ट भी लगा सकते हो। लेकिन ये पाउडर बेस में नहीं था तो मैं इसको अब क्या करूँगी, इसको पीस लूँगी। इसमें जितनी भी चीज़ें पड़ी हैं आपके बालों को काला करती हैं, चमकदार बनाती हैं और बालों को मजबूत करती हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको हम पीस लेंगे, ठीक है। अब हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे, दही। ये भी आपका ज़रूरी नहीं है क्योंकि अभी विंटर का सीज़न है, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हैं, दही ज़रूरी नहीं। तो मैं अपने बालों के लिए दही डाल रही हूँ क्योंकि मैं अपने बालों में अक्सर दही लगा लेती हूँ क्योंकि इससे बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। अब ये पीसने के बाद आपका ये इस तरह से हो गया, ठीक है। अब इसको आप शैम्पू की तरह ही लगाओगे। मैं उसको फिर एक बाउल में निकाल ले रही हूँ, मैं उसी बाउल में फिर से निकाल ले रही हूँ और इसी में निकाल करके आप देखो क्वांटिटी कितनी ज़्यादा हो गई। अच्छा, अगर आप दही नहीं डालते हो तो आप इसको तीन चार दिन के लिए रख भी सकते हो, लेकिन मैंने इसमें दही डाला है तो इसको आपको उसी दिन लगाना है या एक दिन छोड़कर दूसरे दिन भी आप लगा सकते हो, क्योंकि दही की स्मेल आती है। अब इसको कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताती हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैं इसको पीस के ले आई हूँ और इसको मैंने रात भर के लिए इसी तरह से फुला करके रख दिया था और ये देखो कितनी सारी क्वांटिटी में हो गया। अगर ये आपका बच जाता है तो आप एक दिन छोड़कर दूसरे दिन भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो, आपका खराब नहीं होगा, आप इसको अप्लाई कर। लेकिन हाँ, बहुत दिन के लिए नहीं रखना है क्योंकि इसमें पड़ा है दही। तो अगर आप दही नहीं डालते हो तो इसको आप चार पाँच दिन के लिए रख सकते हो, लेकिन इसमें दही पड़ा है तो महक आ जाएगी, स्मेल आ जाएगी दही की। तो चलिए मैं इसको लगाती हूँ, कैसे लगाना है वो भी बताती हूँ। तो इसको लगाने के लिए ना आप ग्लव्स पहन लो, क्योंकि अगर आप ग्लव्स नहीं पहनोगे ना तो आपके हाथ काले हो जाएंगे। इसमें है आंवला, आप देख रहे हो इसका कलर कितना अच्छा आया है, कितना काला कलर आया है, ब्लैक कलर आया है। तो ये मैं ग्लव्स पहन लूंगी और जब इसको अप्लाई करते हो तो आपके बालों में कोई भी मतलब ऑयल वगैरह नहीं लगा होना चाहिए और आपके बाल क्लीन होने चाहिए। तो इसको मैं लगाती हूँ।
तो इस पैक को लगाने के लिए बस इस तरह से आप बालों की जड़ें खोलते जाइए और पूरी एक एक लेयर लेकर के आपको इस तरह से लगाना है। ग्लव्स ज़रूर पहन लीजिएगा, नहीं तो आपके हाथ काले हो जाएंगे। तो बस ऊपर से नीचे तक पूरे बालों में लगाना है, अच्छे से अप्लाई करना है और इसको लगा करके आपको कम से कम आधा घंटा या 45 मिनट तक आपको छोड़ देना है। इसके बाद आपको शैम्पू नहीं करने की ज़रूरत है और ना ही आपको कोई कंडीशनर करने की ज़रूरत है। ये अपने आप में ही सब कुछ है, यानी आपका शैम्पू का भी काम करेगा, कंडीशनर का भी काम करेगा और आपके बालों को कलर भी करेगा। है ना बहुत ही अच्छी चीज़। तो आप ना ज़रूरी नहीं कि आप दही डालो और चुकंदर, ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल हैं, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हो, लेकिन आंवला और मेथी का मेथी पाउडर और कलौंजी और चाय की पत्ती, ये चारों चीज़ों से भी आप बना सकते हो। तो इसको मैंने अच्छे से पूरे बालों में लगा लिया है, नीचे तक लगाएंगे पूरे बालों में और लगा करके बैंड लगा लूँगी। उसके बाद मैं नॉर्मल पानी से ही धोऊंगी। तो ये देखो मैंने पूरे बालों में अच्छे से लगा लिया है और इसके बाद आप देखोगे आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसको धो करके मैं अब आपको दिखाती हूँ रिज़ल्ट क्या आया है। तो इसके बाद इस तरह से मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गए थे, बहुत ही चमकदार और काले भी हो गए थे। मतलब आपको अब डाई की ज़रूरत नहीं है, बिना डाई के, बिना केमिकल के और बिना मेहंदी के आप अपने बालों को काला कर सकते हो। इसको आपको वीक में एक बार लगाना है अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हैं, नहीं तो दस दिन में भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो इस तरह से अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा, बाय।